Hi friends, welcome to the Soul Food.
आज हम Flavored Kaju बनाएंगे। सबसे पहले स्ट्रॉबेरी काजू बनाएंगे। थ्री फोर्थ कप रोस्टेड काजू लेंगे, थ्री टेबलस्पून शुगर लेंगे और वन टेबलस्पून पानी डालेंगे और इसे मेल्ट करेंगे। One fourth teaspoon strawberry essence लेंगे। स्ट्रॉबेरी एसेंस कलर के साथ है। अच्छी तरह से मिक्स करके रोस्ट किया हुआ काजू डालेंगे। इसे कांस्टेंट हिलाना है, जब तक ये ड्राई नहीं हो जाता है तब तक आपको हिलाते रहना है। खास ध्यान रखना है, ये मीडियम फ्लेम पे ही करना है। ये अभी हमारा ड्राई हो चुका है। अभी इसे एक जार में निकालेंगे। पाइनएप्पल फ्लेवर्ड के काजू बनाएंगे। थ्री टेबलस्पून शुगर लेंगे और वन टेबलस्पून पानी डाल के इसे मेल्ट करेंगे। मेल्ट हो जाने के बाद पाइनएप्पल एसेंस डालेंगे जो ग्रीन कलर के साथ है। अच्छी तरह से मिक्स हो जाने के बाद इसमें रोस्ट किया हुआ काजू डालेंगे और ड्राई होने तक इसे रोस्ट करेंगे। काजू थ्री फोर्थ कप डाला है। रोस्ट हो जाने के बाद इसे एक जार में निकालेंगे। वेनिला फ्लेवर्ड के काजू बनाएंगे। थ्री टेबलस्पून शुगर लेंगे, वन टेबलस्पून पानी डाल के इसे मेल्ट करेंगे। One fourth teaspoon vanilla essence blue colour के साथ डालेंगे। थ्री फोर्थ कप रोस्ट किया हुआ काजू डालेंगे और इसे ड्राई होने तक पकाएंगे। अभी इसे जार में डालेंगे। वेनिला, स्ट्रॉबेरी और पाइनएप्पल फ्लेवर के काजू रेडी हो चुके हैं।